यदि किसी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत आप पैदा करना चाहते हैं तो उस स्त्री के नाम से सिर्फ दो लवंग लेकर के कुछ टोने टोटके करके दोनों लवंग को अपने घर के बाहर नाली में फेंक देना है। आपका काम बन जाएगा, आपका प्यार आपको मिल जाएगा। किसी लड़का को वश में करना हो, किसी लड़की को वश में करना हो, तो आप ये vashikaran टोटका जरूर कीजिएगा। प्यार पाने का यह बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल vashikaran टोटका है। अब तक लाखों लोगों का काम हो चुका है और मैं आपसे एक विनती करूंगा कि इस vashikaran टोटका के बारे में किसी गलत व्यक्ति को नहीं बतलाइएगा, क्योंकि एक बार किसी के ऊपर आप कर देते हैं तो वह vashikaran होने के बाद में किसी के हटाने से भी यह vashikaran नहीं हटेगा। इतना फास्ट होता है, इतना ज़बरदस्त होता है। आइए बताते हैं कि स्त्री के नाम से सिर्फ दो लवंग लेकर के आप अपने घर बैठे कैसे vashikaran टोटका करेंगे और उसके बाद में उसको अपने घर के बाहर नाली में फेंक देंगे तो ये अपना असर दिखाना शुरू कर देगा। देखिएगा, इस vashikaran को टोने टोटके को करने के लिए सिर्फ पाँच मिनट का भी समय आपको नहीं लगेगा। आसानी से आप कर सकते हैं, घर बैठे कर सकते हैं। देखिएगा, यदि आपके लव लाइफ में कोई भी समस्या हो, समस्या चाहे जो भी हो, प्यार बात नहीं कर रही है, मन चाहे प्यार से शादी करना है, मन चाहे प्यार को पाना है, या कुछ गलत काम करने के लिए किसी स्त्री को अपने तरफ आकर्षित करना है, उसका मन को मोहना है, तो आप ये vashikaran टोटका जरूर कर सकते हैं। लेकिन मैं तो यही विनती करूंगा कि आप किसी के साथ में गलत ना करें। आइए बताते हैं कि आप अपने प्यार को कैसे पा सकते हैं, किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए जगह कैसे बना सकते हैं इस vashikaran टोटका से। देखिएगा, जिस भी स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं उसका नाम लेते हुए आपको उसके नाम से दो लवंग लेना है। इस प्रकार से दो लवंग लेना है कि उस लवंग का फूल बड़ा बड़ा होना चाहिए, टूटा फूटा नहीं होना चाहिए, लवंग अच्छी तरह से सॉलिड होना चाहिए। उसके बाद में दोनों लवंग को लेकर के आप अपने घर में बीच आंगन में बैठ जाइए या कहीं पे भी एकांत जगह में बैठ जाइए।
बैठने के बाद में आपको क्या करना है, जैसे जैसे हम बता रहे हैं सिर्फ पाँच मिनट का भी समय आपको नहीं लगेगा। आप समझ लीजिए, समझिएगा तभी आप सही से कर पाइएगा। देखिएगा, उसको अपने आंगन में, बीच आंगन में बैठिए या एकांत जगह में, घर में कहीं भी बैठ जाइए और इस दोनों लवंग को लेकर के आपको कुछ टोने टोटके करना है। आइए बताते हैं कैसे करना है। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। देखिएगा मेरे भक्त लोग, आपको करना क्या होगा, दोनों लवंग को लेने के बाद में आप अपने सामने रख ले उस दोनों लवंग को। रखने के बाद में आपको क्या करना है, तांबे या पीतल के गिलास में आपको पानी रखना है। पानी रखना है भर के, चाहे वो छोटा गिलास हो या बड़ा गिलास हो, आपको क्या करना है, उसमें भर करके पानी रखना है। उसी पानी में दोनों लवंग को अपने सर से सात बार उल्टा घुमा करके और लड़की का सात बार नाम लेकर के उसमें फूंक मारना है लवंग में, और दोनों को उस पानी में रखना है, गिलास के पानी में रखना है। पानी में रखिएगा तो देखिएगा दोनों लवंग यदि नाचते हुए अगर एक जगह आकर सट जाए तो समझिएगा कि वो स्त्री सिर्फ एक दिन के भीतर में आपसे मोहब्बत करने लगेगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। यदि दोनों लवंग अलग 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 किनारे पे चले जाए तो समझिएगा मुश्किल है, लेकिन दिक्कत की कोई बात नहीं है। जब आप vashikaran कर रहे हैं तो आपके वश में होगी तो होगी, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही पानी में आप दोनों लवंग को रख लीजिएगा, इतना देख लीजिएगा, उसके बाद में आपको क्या करना है, दोनों लवंग को फिर से निकालिए और फिर से अपना नाम सात बार लेकर उसमें फूंक मारना है। फूंक मारने के बाद में क्या करना है, उसमें क्या करना है, पानी में क्या करना है, उस लवंग को फिर से रख देना है और उस गिलास को अपने सोने वाले जगह पे, सोने वाले कमरे में यानी कि बेड के नीचे आपको रख लेना है। उसको करीबन से करीबन 24 घंटे तक अपने बेड के नीचे रखें। 24 घंटे के बाद में उस पानी को आपको पी लेना है उस स्त्री का नाम लेकर के, और दो जो लवंग है उसको अपने सर से सात बार उल्टा घुमा करके पैर से होते हुए उतारना है और बोलना है, जाओ जाओ उस स्त्री को लेकर आओ, अघोरी बाबा की दुहाई है। इतना बात बोलना है और फूंक मारना है लवंग पे और उसको क्या करना है, नाली में बाहर कहीं भी फेंक देना है। बस आपका काम बनने लगेगा, वह स्त्री आपसे मोहब्बत करना शुरू कर देगी, उसी दिन से आपके बिना नहीं रह पाएगी। बस इस प्रकार से यदि आप चाहते हैं कि वो फास्ट में बहुत ही जल्दी आपके पास आ जाए तो इस प्रकार से आप कम से कम दो तीन बार कर दीजिएगा, वह पूरी तरह से आपके वश में हो जाएगी, आपसे मोहब्बत करना शुरू कर देगी, आपके प्यार में इस तरह से दीवानी हो जाएगी कि आपके बिना नहीं रह पाएगी। मेरे भक्तों, ये आजमाया हुआ है, अब तक लाखों का काम हो चुका है। जहां भी समझने में दिक्कत लगे नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी मदद करेंगे। और साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।